वेलकम स्टूडेंट्स तुड़ इंट्रड़क्टरी क्लास अव संसा आज का विशा है इंकम टैक्स तो आप लोग जैसे जानते हैं कभी जिन्दगी में कभी सोचा है कि यह देश कैसे ऑपरेट कर रहा है यह जो गौर्वर्मेंट बनी हुई है यह कैसे देश को चला रही है इतने पैसे आते कहां से हैं कोई है क्या मनी प्लैंट लगा हुआ है पैसे का पैड लगा हुआ है जहां से पैसे ला रहे हैं और काम करते जा रहे हैं कोई तो वहां बैठके बोल रहा है नहीं आर्बियाई है पैसे च्छाप रही है नहीं ऐसा नहीं होता अगर तब कि बादे जब kingdom सुभा करते थे राजा है अपने देश का जम्माल उठाते थे उनकी राजा जो है देश के सारे खर्चे उठाते थे देश का कहां पर infrastructure development होगा कहीं पर army को रखना है उनका खर्चा उठाना है तब ही कि टाइम से ही जो राजा लोग होते थे तब करते थे फ्रंडम यहिक कशना कुछ तोड़ा बहुथ अपने हिसाब से लूल बना ले ओर पैसा लेजंदा करने गूर्मिant का खर्चा उड़ता था कि दीडेटिडेए दीडे दीडेए करके अभी हम अभी के टाम पर पहुँझ गया है पोस्ट इंडेडिमेंडनेस्ट में उससे पहले हम ब्रिटिस्ट सब्सक्राइबिक हमारे गवश्य को टेक्स दे रहे हैं किसी में बहुत सही बोला है इंद वह अंबमारे को कि点 somm सकते हैं, टेक्स को समझ सकते हैं, टेक्स से प्यार कर सकते हैं, टेक्स की प्लानिंग कर सकते हैं, तो चलिए, हम बात करते हैं, टेक्स के बारे में, जनरली, यह जो टेक्स है, यह दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, अन ब्रोडर सेंस, text is divided into two parts one is direct text one is indirect text अब सोच रहोगे यह divide करने की जरूरत क्या है है क्या यह direct text क्या है indirect text क्या है generally आप day to day life में है दो तिन टर्म है जो सुनते आ रहे होंगे एक तो है income tax यह कौन से category में fall करता है और क्यों fall करता है वैसे ही आप सुनते होगे GST यह कौन से category में fall करता है और क्यों करता है ठीक है पहले तो हम डिसक्रस करते हैं टेक्स डिरेक्ट टेक्स ओटेक्स है जो गौंब्वेंट डिरेक्ट ली उस बंदे के उपर लगाता है उस पर्शन के उपर लगाता है जो खुद इंकम करता है यह केटेगोरी में एक मेजर डिसकुस्चन का पॉइंट है इनकम टैक्स यह जो डिरेक्ट टैक्स कैटेगोरी में टैक्स बर्डन जो असेसी है वो पासन करके और किसी के उपर नहीं लाज सकता उसको खुद को बियर करना पड़ेगा इसका बर्डन इसका फीज इसका चार्ज इस जो टैक्स है अपने कंट्री को चलाने के लिए उसको मीट करने के लिए तो यह टैक्स को दो तरीको से उसका मेज़र एडिया फिर होते थे sales tax, Central sales tax on, Central sales tax collected by Central Government, Bin collected by state governments, और एक है इसमें custom duty. But हम आज majorly discuss करेंगे income tax, आज का जो topic है, income tax में generally हम दो चीजों के उपर focus करेंगे, एक तो है income क्या है, दो है tax क्या है, एक एक और सब्सक्राइब कि यह इसको इसको कैसे डिफाइन किया जाए कि वह एक्शुली जो भी मेरे पास पैसा आ रहा है वह इंकम हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसके टेक्स लगना चाहिए तो हम देखेंगे गौर्मेंट का क्या मानना है क्योंकि अल्टिमेटली पैसे तो सारे उसी उनी के पैस जाने तो गौर्मेंट के हिसाब से उन्होंने तो टैक्स का एक आक्ट बना रखा है इंकम टैक्स एक्ट 1961 आप सुचरों के 1961 में रूल बना हुआ था उससे आपसे टेक्स लग रहा है नहीं यह ब्यूटी सब्जेक्स का यह है कि इंकम टैक्स जो है बहुत ही रिवल्विंग सब्जेक्ट है सायद एक वर जो अकाउंटिंग बन गया जैसा फॉलो हो रहा था ने इंकम टैक्स चीजने करें हर दिन समय आपने मेंटस आते रहता है हर दिन हुट ना कुछ नया चेंज़े लाकर उस साल को उस करना और ग़्रुस्ग बदाती है व्यससे ही स्विडिटि के जरीए हर बार कुछ ना कुछ अमेंड मैंडस आते कुछ courts में cases चले गए उसमें कुछ judiciary आ गया कुछ case study का कुछ verdict आ गया तो उस case study के basis पे कैसे income tax को लागू किया जाएगा वो changes होते रहते हैं और यह subject का यही beauty है कि change होते रहता है अब यह subject में अगर अच्छा hold कर लेते हैं यह आगे जाके बहुत काम आने वाला है क्यूंकि यह एक subject है ऐसे ही कोई बैट के समझ नहीं सकता है अगर आप एरिया के expert हो यह field के expert हो तभी आपको समझ आएंगे ऐसा नहीं कि कोई भी ऐसे Google करके समझ गया कि अच्छा यह तो ऐसे होता है वह से होता है हम in depth यह subject के बारे में पढ़ेंगे analysis करके देखते हैं कि है क्या यह income क्य गया है tax क्या है tax के बारे में हमने discuss कर लिया tax fee है एक charge है चार्ज करती है income क्या है इंकम क्या है जानने के लिए हम आगे इसको income को कुछ category में divide करके देखते हैं कि income में fall कर रहा है कि नहीं कर रहा है इंकम टेक्स के definition में अगर इंकम में fall कर रहा है इसके उबर कैसे tax करेंगे इसका क्या-क्या कैटेगरी है क्या ये इंकम है क्या ये नहीं है जाने के लिए हम थोड़ा साथ डिटेल्स में पढ़ते हैं तो इंकम टेक्स को जेनरली हम पांच हेड में डिवाइड करते हैं एक तो है इंकम अंडर दा हैड सालेरी एक है income under the head house property यहाँ पर HP करके लिख रहा हूँ और एक है income under the head PGBP profit and gain from business and profession और एक head है income under the head capital gain यहाँ पर CG करके लिख रहा हूँ और अगर यह सब category में आपका income fall नहीं करता और एक category है जहाँ पर बाकी सारे incomes को cover कर लिया जाता है वह है income under the head other source हम OS करके लिखते हैं चाहे आप salaried employee हो आपका income salary से आ रहा है चाहे आप retire हो चुके हो आपका income pension से आ रहा है employer employee employer से कोई भी benefit as form of salary pension करके आपके पास आ रहा है तो वह tax होगा income under the head salary अगर आप कोई business कर रहे हो आप manufacturer हो हो या फिर wholesaler हो distributor हो retail shop लगा के बैठे हो कोई भी सामान बेच रहे हो यह देश में या फिर आप कोई भी profession में हो सब्सक्राइब डॉक्टर हो चाहे आडवोकेट हो चाहे चाहे आटा कांटेंट हो आप कोई भी है आप घर को रेंट पर चाढ़ा रखे हो वहां से जो रेंट है वह आपके लिए income है तो वह income को हम कवर करेंगे इंकम अनर्द हैड हाउस प्रोपर्टी अगर आप बोलों कि नहीं नहीं यहां से मेरा यह सब अरिया से कोई अरिया से भी income नहीं हो रहा है तो कहीं न कहीं से अगर income हो रहा है जैसे कि आपके पास कुछ असेट पड़े हुए है जो कि income tax act के capital asset कैटेगरी में फॉल कर रही है वो definition को meet कर रही है जैसे कि हो गया land हो गया building हो गया कुछ shares हो गया कुछ jewelry हो गई और भी काफी चीज़ें हैं जिसको income tax act के हिसाब से capital asset माना जाता है अगर वो capital asset को आप during the previous year बेच रहे हो और वहां से आपकी कोई income हो रही है जेनरेट तो उसको हम यह category में tax लगाएंगे income tax sorry income under the head capital gain यह head में आपको उसके उपर tax देना पड़ेगा उसको आगे जाके कैटेगरेज करना पड़ेगा long term capital गयाना है या short term capital गयाना है ओ जब हम tax देना पड़ जाता है income under the head other source चाहे आपकी कोई lottery खुल गई वहां से income हो गया चाहे कोई ऐसे ही आप एक वर कुछ consultancy के विशे से कुछ तो on कर गए जो कि आपका regular income source नहीं है चाहे आप honorary मिल रहा है आपको कहीं से चाहे आप कुछ illegal income भी कर रहे हैं कुछ भी है अगर income है तो टेक्स देना जरूरी है तो अगर यह चारों category में fall नहीं कर रहे हैं या फिर कोई भी income है जो भी यहां fall नहीं कर रही है वहां पर हमको other source में cover करेंगे और इसके अंडर जो जो rules लगे हैं उसको लगा के देखेंगे कि यह income के उपर कितना टेक्स लगना चाहिए कितना टेक्स लग सकता है गौब्मेंट के साब से टेक्स रूल्स के साब से टेक्स एक के साब से क्या-क्या rules है कौन से category में क्या-क्या लगेगा और कैसे हम यह income के उपर optimally कैसे सही planning करके कम से कम टेक्स कैसे के लगा है हमारा गोल तो वही है अगर इंकम टेक्स हम पढ़ रहे हैं इंकम टेक्स के उपर master आ रहे हैं इंकम टेक्स को लेकर आगे काम करना चाहते है हमारा गोल यह है कि यह सारे rules के दाइरे में रहे के income tax Act के दाइरह में रहके income tax rules के दाइरह में रहके finance Act के दाइरह में रहके कम से कम tax कैसे लगेगा within the rule रहके salary से income हो रहा है तो वहां से कितना tax लगना चाहिए बाकी सारे chapters को हम detail में आगे जाके cover करेंगे interruptory classes में आज के लिए इतना ही thank you